हेलो एवरीवन, लास्ट क्लास में हम लोगों ने पढ़ा था सॉफ्टवेयर क्या होते हैं, कितनी तरह के होते हैं, जिसमें हम लोग एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर को पढ़ रहे थे। एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर के जो टू कैटेगराइजेशन है, जिसमें फर्स्ट था जनरल पर्पस सॉफ्टवेयर, हम उसे पढ़ रहे थे, जिसका मैंने आपको एग्जाम्पल दिया था एक सिंपल सी फॉर्मेट में कि कुछ ऐसे सॉफ्टवेयर्स होते हैं जो बहुत ज़्यादा पब्लिक जिस पब्लिक की डिमांड में होते हैं, या हम ये बोल सकते हैं कि जो आ, कुछ ऐसी एप्लीकेशंस होती हैं जो कि बहुत सी जगह पर यूज़ में आती है, जिसे कि लोग बहुत ज़्यादा यूज़ में लेते हैं। कुछ ऐसे सॉफ्टवेयर को जनरल पर्पस सॉफ्टवेयर बोलते हैं जिनका यूज़ बहुत ज़्यादा लोग करते हैं, जैसे कि वेब ब्राउज़र्स का यूज़, एम एस ऑफिस के कुछ सॉफ्टवेयर्स का यूज़। तो ये जो इस कैटेगरी में सॉफ्टवेयर आते हैं ये जनरल पर्पस सॉफ्टवेयर्स होते हैं। अब हम इसके दूसरे कैटेगराइजेशन की तरफ चलते हैं। एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर का जो सेकंड कैटेगराइजेशन पार्ट है वो है टेलर मेड सॉफ्टवेयर, जिसे अपन बोल सकते हैं कस्टमाइज्ड सॉफ्टवेयर। कस्टमाइज्ड या टेलर मेड दोनों सेम ही आ, मतलब रखते हैं। सिंपल कस्टमाइज सॉफ्टवेयर का मीन्स जो किसी specific user, specific organisation, specific person की रिक्वायरमेंट को फुलफिल करता हो, ऐसे सॉफ्टवेयर कस्टमाइज्ड सॉफ्टवेयर होते हैं। लाइक सपोज कीजिए कि अगर मुझे ऐसा एक सॉफ्टवेयर चाहिए, ऐसा एक सॉफ्टवेयर मुझे बनाना है जो अगर टेम्परेचर बहुत ज़्यादा बढ़ जाए तो वो सेल्फ से नोटिफिकेशन जनरेट करे कि आज गर्मी बहुत ज़्यादा है, तो मतलब मैंने मेरी रिक्वायरमेंट के हिसाब से ऐसे सॉफ्टवेयर को जनरेट करवाया है, ठीक है। तो ऐसे सॉफ्टवेयर जो होते हैं वो कस्टमाइज्ड सॉफ्टवेयर होते हैं, वो किसी एक स्पेसिफिक यूज़र की कंप्लीट रिक्वायरमेंट को फुलफिल करने का यूज़ रखते हैं, ठीक है। जैसे आप सोचिए अपनी स्कूल का एक वेबसाइट बनाया हुआ है तो वो अपनी स्कूल के हिसाब से बना है ना, मतलब अपनी स्कूल के रिक्वायरमेंट को फुलफिल करता है, अपने एडवर्टाइजमेंट को फुलफिल करता है, तो वो जो सॉफ्टवेयर बना है वो क्या हुआ, कस्टमाइज्ड सॉफ्टवेयर, ठीक है। कस्टमाइज्ड का मतलब जो हमारी एक स्पेसिफिक यूज़र की रिक्वायरमेंट को फुलफिल करता है, ठीक है। जैसे कि अपन लोग टैली की बात करते हैं तो टैली एक क्या है, ऐसा सॉफ्टवेयर जो जनरल पर्पज़ है, उसे कोई भी यूज़ में ले सकता है। लेकिन जो बड़ी बड़ी ऑर्गेनाइजेशंस होती हैं, कुछ एम एन सी जो जितनी मल्टीनेशनल कॉरपोरेशन कुछ कंपनियां होती हैं, वो अपना खुद का एक अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर बना के रखती हैं, जिसमें वो खुद के प्री डिफाइंड कॉलम्स यूज़ करती हैं, जिसमें उनको अपने एम्प्लॉयज़ को, अपने कस्टमर्स को डील करना ईजी हो जाता है। तो ऐसे कुछ सॉफ्टवेयर जो यूज़र की मतलब किसी ऑर्गेनाइजेशन की रिक्वायरमेंट को फुलफिल करते हैं, वो क्या हुए? कस्टमाइज्ड सॉफ्टवेयर अब अपन बात करते हैं, जब अपन सॉफ्टवेयर के कैटेगराइजेशन की बात कर रहे हैं तो लास्ट सॉफ्टवेयर का कैटेगराइजेशन देख लेते हैं। सबसे पहले जो ऊपर वाला सॉफ्टवेयर है, वो ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर है। मैं पहले आपको ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर क्या होते हैं, ये समझा देती हूँ। देखो, ओपन का मतलब खुला हुआ, सोर्स का मतलब जिससे वो बना है, ऐसा सॉफ्टवेयर, ठीक है? मतलब जिसने वो सॉफ्टवेयर बनाया है, जो उसका डेवलपर है, उसे तो पता ही होगा कि उसने कौन सा कोड यूज़ किया है उस सॉफ्टवेयर को बनाने में। बट सपोज़ टू बी कि आप उस सॉफ्टवेयर को बनाना चाहते हो, आपने कोई सॉफ्टवेयर देखा जो ऑलरेडी डेवलपर ने डेवलप किया हुआ है, आप उस सॉफ्टवेयर में इंटरेस्टेड हैं, लेकिन आपको लगता है कि उस डेवलपर ने कुछ मिस्टेक्स की हैं या फिर अकॉर्डिंग टू your criteria आप उसमें कुछ चेंजेस करना चाहते हैं, तो आप चाहते हैं कि आपको पूरा सॉफ्टवेयर बनाना ना पड़े, उसमें कुछ चेंजेस करके आप उसको सेल्फ के यूज़ के लिए यूज़ में ले सकें, ठीक है। तो ऐसे सॉफ्टवेयर जो होते हैं वो ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर होते हैं जिसमें उनका सोर्स कोड ओपन होता है ईच एंड एवरी कस्टमर्स के लिए, ठीक है। ओपन सोर्स कोड ओपन होने का मतलब उसमें हम लोग अपने हिसाब से कुछ मॉडिफिकेशंस कर कर अपने लिए यूज़ में ले सकते हैं। लेकिन एक और चीज़ समझिए कि अपन सपोज कीजिए कि आपने वो सॉफ्टवेयर बनाया, मुझे मिस्टेक लग रही है या मुझे उसमें कुछ चेंजेस करने हैं, तो मैंने चेंज करके मैं अपने पर्सनल यूज़ के लिए उसमें यूज़ में ले सकती हूँ। लेकिन ऐसा नहीं है कि वो सॉफ्टवेयर आपने बनाया है तो उसमें कुछ चेंजेस करके मैं सभी को वो यूनिवर्सली डेवलप कर सक सॉरी डिलीवर कर सकूँ, ठीक है। क्यों? क्योंकि जो डेवलपर ने जो सॉफ्टवेयर बनाया है उसने अपने नाम पर उसको पेटेंट कराया हुआ है, कॉपीराइट कराया हुआ है, ठीक है। तो वो हम लोगों के यूज़ में नहीं आएगा, ठीक है, क्योंकि ऑलरेडी वो रजिस्टर्ड है उसके नाम से। अब एक बार इस पे देख देखते चलिए क्या कहता है। ये कहता है developers of some software allow publicly to free use their software along with their source code. Source code वो होता है बेटा जो अपन उस सॉफ्टवेयर को बनाने के लिए कुछ स्पेसिफिक कोड को यूज में ले रहे हैं। जैसे आप लोगों ने एच टी एम एल बनाया होगा तो एच टी एम एल पे अपन जब वेब ब्राउजर के रिगार्डिंग उस पेज को ऑन करते हैं तो उस पेज को बनाने में हमें कौन सी कोडिंग यूज में आई, तो जो कोड हमने यूज में लिया है लिखकर वो है हमारा सोर्स कोड, ठीक है। ऐसे जो सॉफ्टवेयर होते हैं वो फ्री ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर होते हैं जिन्हें फोस बोलते हैं। शॉर्ट फॉर्म होती है एफ ओ डबल एस, ठीक है। ओके, नेक्स्ट अपन बात करते हैं, आ, इसमें फोस में कुछ इंक्लूड है सॉफ्टवेयर जिसमें अपन लोग उबंटू एक ऐसा ऑपरेटिंग सॉफ्टवेयर है जो फ्रीली एक्सेस किया जा सकता है किसी भी सिस्टम पर। इसके अलावा Python, Libre Office, Open Office, Mozilla Firefox, ये इसके कुछ एग्जाम्पल हैं। अब देखिए open source software, free and open source software के साथ में एक और वर्ड ऐड हो जाता है, फ्रीवेयर सॉफ्टवेयर। देखो फ्री एंड ओपन सोर्स का मतलब जिन जो फ्रीली मिल रहे हैं और जिनका सोर्स कोड खुला हुआ है, कोई भी इंसान उसे यूज करके मॉडिफाइड कर सकता है। लेकिन फ्रीवेयर सॉफ्टवेयर का मतलब sometimes software are freely available for use but source code may not be available. ठीक है, कुछ समय ऐसा होता है जिसमें हम लोगों को कुछ अलग-अलग सॉफ्टवेयर मिलते हैं फ्रीली यूज करने के लिए, लेकिन उनका सोर्स कोड हमें अवेलेबल नहीं होता, मतलब उन सॉफ्टवेयर्स के सोर्स कोड को हम मॉडिफाइड नहीं कर सकते, अकॉर्डिंग टू आर इंटरेस्ट हम उसे चेंज नहीं कर सकते। तो ऐसे सॉफ्टवेयर्स कौन से होते हैं? फ्रीवेयर सॉफ्टवेयर्स। ठीक है, अब ऐसे सॉफ्टवेयर्स के एग्जाम्पल में हम देखें अडोब रीडर का जो कंप्लीट पैकेज आता है या स्काइप का जो कंप्लीट पैकेज आता है, ये फ्रीवेयर सॉफ्टवेयर के अंडर में आते हैं। थर्ड और लास्ट कैटेगरी जो है वो है प्रोप्राइटरी सॉफ्टवेयर। जो ये कौन से सॉफ्टवेयर होते हैं जो कि परचेज किए जाते हैं वेंडर से, मतलब ऐसा सॉफ्टवेयर जो किसी ने बना दिया और अपने नाम पर कॉपीराइट करा लिया, रजिस्टर्ड करा लिया और आप उस सॉफ्टवेयर को यूज़ में लेना चाहते हैं, तो ऐसे सॉफ्टवेयर को यूज़ में लेने के लिए आपको उसके वेंडर को एक fixed amount of costing pay करनी होती है उस सॉफ्टवेयर को यूज़ करने के लिए। ठीक है, ऐसे जो सॉफ्टवेयर होते हैं वो सॉफ्टवेयर आपको एक ट्रायल पीरियड के लिए आपको यूज़ करने के लिए वो सॉफ्टवेयर देते हैं। जैसे सपोज कीजिए कि आपको Quick Heal antivirus software use करना है तो वो आपको ट्रायल पीरियड देगा 15 डेज के लिए। ठीक है, जैसे ट्रायल पैक बोलते हैं, वो इसीलिए देता है ताकि कस्टमर सेटिस्फाइड हो सके कि वो कोई गलत चीज़ तो नहीं चूज़ कर रहा है। ठीक है, तो वो 15 डेज के लिए तो आपसे कोई भी मनी नहीं लेगा, लेकिन आफ्टर 15 डेज अगर आप उस सॉफ्टवेयर को अपने फ्यूचर में यूज़ में लेना चाहते हैं तो उस वेंडर को एक फिक्स्ड अमाउंट ऑफ जो कॉस्टिंग उसकी है वो आपको पे करनी पड़ेगी। ऐसे जो सॉफ्टवेयर होते हैं वो पेड सॉफ्टवेयर होते हैं जिन्हें पे करके हम लोग यूज़ में लेते हैं। ठीक है, तो उनके एग्जाम्पल्स हैं टैली है, विंडोज़ है, क्विक हिल है। ठीक है, ये क्या होते हैं, लाइसेंस्ड सॉफ्टवेयर होते हैं जिनको अगर आप यूज़ में लेना चाहते हो तो आपके पास उनकी लाइसेंस कॉपी होनी चाहिए और उस लाइसेंस को वेंडर ही आपको प्रोवाइड कराता है। ठीक है, होप सो कि आपको सॉफ्टवेयर के टाइप समझ में आए होंगे। जितना जल्दी हो सके आप अपने आप को, अपने आप का माइंड सेट कर लीजिए, डिसाइड कर लीजिए आपको जो सब्जेक्ट चूज़ करना है क्लियर कर लीजिए। पीएचई लेना है, आईपी लेना है, मैथ्स लेना है, according to your interest firstly select your subject, after that purchase a book from school and make self notes. Thank you.